हेलो फ्रेंज, मैं अनामिता, मेरी कीजिन में आप से भी का स्वागत है आज मैं इटालियन टीज्ट की रेश्पी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेश्टी है तो फ्रेंज, इस रेश्पी को हम एक दो टीफ्स के साथ बताएंगे जिससे आपके घड़ में एकदम रेश्टोरेंट की जैसा पास्ता बनकर तयार होगा यह वाइट शॉष पास्ता है, इसे बच्चे बड़े सभी पसंद करती है यह बाजार में बहुत ही इसली मिल जाता है तो फ्रेंज, अगर आज की मेरी वाइट शॉष पास्ता की रेश्पी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए आज हम पैनी पास्ता बनाएंगे तो यह इतालियन दीश है, यहाँ पे हमने सौगरा पैनी पास्ता लिया है तो इसमें ध्यान से देखिए, लाइनिंग बने हुए हैं इस पास्ता में क्या होता है? अपना शॉष जो है, अच्छे से कोट करता है तो यह खाने में बड़ा ही टेश्टी लगता है बच्चे इसे पाइप पास्ता भी कहते हैं पास्ता अलग-अलग तरीके से बाजार में अपलेबल है आप जिस तरह का पास्ता चाहें उस तरह का ले सकते हैं तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम गैस की तरफ चलेंगे गैस पे हमने एक लीटर पानी उबाल लिया है हम पानी में नमक डालेंगे तो यहां पर नमक में हम कंजूसी नहीं करेंगे हमें पानी को एकदम सॉल्टी बनाना है क्योंकि जब हम पास्ता को उबालेंगे तो पास्ता जो है अपना नमकीन हो जाएगा और यहां पर हम एक चमच तेल डालेंगे तो तेल हमें जादा नहीं डालना है क्योंकि पास्ता में चिकनाहट आ जाएगी तो शौश की कोटिंग अच्छे से नहीं हो पाएगी तो हमने यहां पे तो चमच नमक, एक चमच तेल डाला है तो हमने पानी को मिक्स कर लिया है तेल नमक के साथ अब हम यह पास्ता जो है इसको इसमें छोड़ देंगे और इसमें हम अच्छे से उबाल आने देंगे तो लमसम हम इसे 2-3 मिनट उबलने के बाद चेक करेंगे गैस का फ्रेम हम पेज ही रखेंगे पास्ता में अच्छे से उबाल आना शुरूर हो गया है तो हम इसे तब तक उबालेंगे जब तक एज शौक ना हो जाए हमें ज़्यादा शौक नहीं करना है तो हम इसे बीच में आपको बताएंगे हमें कितना इसे उबालना है पास्ता को हमने तेज फ्रेम पे वाइल किया है तो आप ध्यान से देखिए पास्ता अपनी अच्छे से वाइल हो चुकी है हमें इसे 80% ही कूप करना है तो हम इसे चेक कैसे करेंगे हम एक पास्ता को निकालेंगे और ऐसे रखें और एक नाइफ से उसको ऐसे काटेंगी तो आप ध्यान से देखिए पास्ता तो अपनी कट रही है पर अच्छे से गली नहीं है तो यह जो 20% है उसे हम शौश में कोप करेंगे तो अब हम गयास के फ्लेम को आफ कर लेंगे और यह उपना हो इसके लिए हम इसे ठेंधे पानी से दो देंगे तो आप ध्यान से देखिए अपनी पास्ता पानी निकल चुका है अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफर कर लेंगे आप चाहें तो इसे ठंडे जगह पे यानि की पंखे के नीचे या ऐसे भी रख सकते हैं इससे क्या होगा एक तुसरे से चिपकेगा नहीं गैस पे हम फ्राइब पैन रखेंगे और उसे हम दो चमच तेल डालेंगे तो यहां पे आप ओली वय तेल डाल सकते हैं तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे तेल गरम हो चुका है अब हम उसमें डालेंगे एक चमच लहसुन इसे हमने बाड़ी काट लिया है तो यहां पे हम एक चमच लहसुन डालेंगे और इसे इसे प्रेकेंड के लिये तेल ख्रीम भी प्राइब करेंगे गैस का फ्रेश हमें तेल ही रखना है इसे हमें श्लो नहीं करना है अब हम इसमें एक मेडियम साइज दालेंगे जिसे हमने बाड़ी काट लिया है अब हम इसमें डालेंगे कातर जिसे हमने बाड़ी काट लिया है केफिकम यहां पर हम जालेंगे कौन कौन उनियानंग। गाजल सब को हमने आदा मिननम तक भून लिया हैं। अब हम इसमें डालेंगे केफिकम। ₹ केफिकम घाल रहे ederim रहे हैं आप चाहे तो इसमें जाले serekt नमिप Cisco केफिकम। ₹ कफिकम। ₹ के केफिकम और केफिक ayam तो हम बराबर इसे इस्टर करते रहेंगे और मेडियम खेम पे हम इसे ताई करेंगे विश्चिंव सब्सक्राम नमक वाइल करनी तो कहिंगे जो किस सब्सक्राइब भॉ मैं कुछ बड़ी Breaking चला लेंगे तो पास्ता के लिए अपनी सब्जी जो है अच्छे से फ्राइब हो गई है तो यह अपना दूसरा एश्टेप पूरा हुआ अब हम गर्स की फ्रेम को आफ कर लेंगे और सब्जी को एक बॉल में खाली कर लेंगे हमने सब्जी खाली करके पैन को अच्छे से क्लीन कर लिया है अब हम कैस को आम करेंगे और इसमें हम बटर डालेंगे तो यहां पर हम एक चमच बढ़के बटर डाल रहे हैं इटारियन पास्ता जो है बटर में ही बनाना चाहिए यह बहुत ही तेश्की बनता है तो यहां पर हमने बटर को डाल दिया और हम जस्ट बटर को मेल्ट होने देंगे ज्यादा गरम नहीं करेंगे जलना करो हो जाए उसमें हम चार चोटी चमच मैदा डालेंगे तो यहां पर हमने चार चोटी चमच मैदा डाला है और हम बटर की साथ ही पे अच्छे से ख़मेंगे तो ज्याद रहे अब हमें कंट्यू मैदा और बटर को चलाते हुए फूनना है तो कि जड़ासा भी लग गया तो अपना वाइट कख्यों भूनेंगे गैस का फ्लेम हम मेलियम तो स्लो रखेंगे इसे हमें चलाना नहीं रोपना है यह बहुत ही मेनेश टेप है पास्ता बनाने में जाल से देखिए मैदा कैसे फूल रहा है बटर की साथ अच्छे से भून चुका है इसमें से एक अच्छी सी फ्लेवर आन हूआने लगी हम यहां पर ढालेंगे एक घूुअ कि यह अपना चार सवाऎ में दूद है और तो अच्छे से टूटे अच्छे मिड़ने के लिए हम यहां पर इसप करेंगी आच्छे से चलाते हुए वाइट शॉस बनाएंगे तो थोड़ा थोड़ा दूरा लिए और इसे अच्छे से मिक्स किजिए वाइट शॉस बनाने के लिए शाड़े इसके बहुत ही जरूरी होते हैं तो हम इसे चलाते दुए अच्छे से मिक्स कर रहे हैं तो हमें दूद को दो सी तीन इस टेप करके डालना हैं नहीं तो मैदा जो है अपना अच्छे से बुलता नहीं है और शॉष में गुठलिया दिखने लगेगी तो फिर अच्छा नहीं लगेगा तो हमने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया हैं अब हम चम्मच के सहारे इसे अच्छे से पका लेंगे उसमें अच्छी खाची उबाल आ गई है इससे हमने उबाल आने के बाद एक मीनट तक अच्छे से चलाते हुए पका लिया है अब हम गैस के फ्रीम को स्लो कर लेंगे, हम इसमें डालेंगे एक चमच ग्लाइक पेपर, टेश्ट के नुशार नमक, एक चमच चिल्ली फ्लेक्स, और पॉरी येनों, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसके बाद डालेंगे फ्राइ किया हुआ भेजी टेबल, इसे हम डाल देंगे, और अच्छे से इसे हम शॉष के साथ मिक्स कर लेंगे, सबसी अच्छे से मिक्स हो गई है, अब हम इसमें डालेंगे पास्ता, तो हम पास्ता को थोड़ा थोड़ा डालके, और शॉष के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब यहां से देखिए, यहां पर अपना शॉष जो है, पास्ता के साथ कैसे कोट हो रहा है, हम अच्छे से इसे मिक्स करके, और आधा मिनट तक हम इसे शॉष के साथ पकाएंगे, पास्ता को हमने आधे मिनट तक शॉष के साथ पका लिया है, अब हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी ग्रेड़िट चीज, चीज से पास्ता और भी तेश्टी हो जाता है, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यह मेरा होममेट क्रीम है, इससे पास्ता और भी तेश्टी होता है, हम इसमें क्रीम को डालके और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, ध्यान से देखिए कितनी बढ़ियां अपना वाइट पास्ता त्यार हो रही है, तो अब ध्यान से देखिए कितनी बढ़ियां अपनी इटानियर पैनी पास्ता वाइट शॉष में बनके तयार हुई है, और इसमें चीज का जो है फ्लेवर वो तो बहुत ही सुन्दर आता है, तो इसे हम अब तयार कर लिए हैं, हम गायस के फ्लेम को आफ करनेंगे, अब हम इसे सर्व करेंगे, तो ध्यान से देखिए कितना बढ़ियां अपना चीज के साथ वाइट पास्ता बनकर तयार हुआ है, तो फ्रेंट्स गर्मा गर्म वाइट शौश पास्ता बनकर तयार है, इस इटालियन डेश को आप ज़रू ट्राइ कीजिए, ये खाने में बड़ा ही लजीज लगता है, तो फ्रेंट्स अगर आज की मेरी रेश भी आपको अच्छी लगी हो, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और कमेंट करना मत भोलिए, हाँ हमने जो इसमें एक दो टिप्स बताए हैं, उस पे आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, पाने उबालते टाइम ही हमें शॉल्ट डालना है, तो शॉल्ट की मातरा जो है, वो ज़्यादा होनी चाहिए, यहाँ पे हम तेल कम डालेंगे, यह मेरा दुसरा टिप्स है, क्योंकि पास्ते में चिकनाहट आ जाती है, तो फिर शॉष की कोटिक अच्छे से नहीं हो पाती ही है, अभी आप ध्यान से देखिए, अपना एक एक पास्ता में वाइट शॉष के कितनी बारीकी से कोटिंग होई है, और इसके साथ चीज जो है अच्छे से मेल्ट हो गया है, तो फ्रेंट्स इस रेश्पी को आप ज़रू ट्राए किजिए, अगर आज की मेरी रेश्पी आपको अच्छी लगे, तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कॉमेट करना मत भूली, धन्यवाद